Hello everyone, welcome to BeinG Teacher. आज हम लोग बात करेंगे UPTET की परीक्षा की जो नई तिथि है उसके बारे में, और साथ ही में Admit Card और सेंटर चेंज होंगे या नहीं, ठीक है। और जैसे कि आप सभी जानते हैं पेपर जो है वो कैंसिल हो चुका है, रीज़न भी आप सभी लोग जानते हैं। तो उसके बाद सरकार ने कहा था कि हम एक महीने के अंदर जो है मतलब हम जो परीक्षा है वो करा लेंगे, लेकिन आप सभी लोग जानते हैं कि एक महीने में हमारा तेरह दिसंबर से जो है वो आपका सीटेट स्टार्ट होने वाला है। तो अगर ये एक महीने में एग्ज़ाम होता है तो ऐसे बहुत ही ज़्यादा चांसेज हैं कि आपका जो UPTET है वो सीटेट से जो है वो क्या बोलते हैं आपका मतलब ओवरलैप हो सकता है, कह सकते हैं टकरा सकता है, ठीक है। जिस दिन हो सकता है आपका एग्ज़ाम हो, जैसे कि 28 को एग्ज़ाम था यूपीएसआई का और असिस्टेंट प्रोफेसर का, ठीक है, और साथ ही में आपका UPTET का। तो आप देख सकते हैं एक दिन में तीन एग्ज़ाम थे और साथ में दो एक दो और एग्ज़ाम थे, मुझे उनका नाम नहीं पता है, तो एक दो और एग्ज़ाम थे। तो इन सभी चीज़ों का जो चीज़ें थी उन्होंने कहा था कि नई डेट हम रिलीज़ करेंगे, उन्होंने नई डेट रिलीज़ करी है, ठीक है। लेकिन मेन चीज़ ये है कि हमारा जो एग्ज़ाम ओवरलैप होगा वो थोड़ा सा दिक्कत कर सकता है, ठीक है। हालांकि उन्होंने जो अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन तो नहीं दिया है, लेकिन ये है कि हाँ ये जो न्यूज़ दे रहे हैं, डेट दे रहे हैं कि UPTET एग्ज़ाम की जो है छब्बीस दिसंबर को एक दिन पहले जो है पर्चा लीक होने की, मतलब जो एग्ज़ाम हुआ था वो कैंसिल हुआ था। तो छब्बीस दिसंबर को उन्होंने कहा है कि छब्बीस दिसंबर को आपका जो डेट है वो सिर्फ अभी कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन ऐसा नहीं आया है, ठीक है। लेकिन ये कॉमन सी बात थी कि एक महीने के अंदर और क्या डेट होगी। देखिए या तो पच्चीस या तो छब्बीस, ठीक है, पच्चीस को तो क्रिसमस है, छब्बीस या ट्वेंटी सेवन, ठीक है, ट्वेंटी एट या ट्वेंटी नाइन, ठीक है। तो इस तरह की डेट हो सकती थी और इन्होंने मतलब वही डेट दी है कि ट्वेंटी सिक्स दिसंबर को जो है वो UPTET परीक्षा होगी, ठीक है। इसका भी कंफर्मेशन मैं नहीं दूंगा क्योंकि देखिए जब तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आ जाएगा तब तक मैं ऐसा कुछ नहीं कह सकता हूँ, लेकिन ये न्यूज़ जो न्यूज़ दी जा रही हैं उस पर बेस्ड है। तो ये मान के चलिए ये जो ट्वेंटी सिक्स अगर दी है ना तो ट्वेंटी सिक्स अगर नहीं हुई तो ट्वेंटी सेवन होगी, ठीक है। मतलब एक या दो डेट ही आगे पीछे अगर बढ़ाना होगा तो बढ़ेगी, नहीं तो आप ट्वेंटी सिक्स मान करके चलिए, ठीक है। तो ये मान के चलिए टेंटेटिव डेट है, ठीक है। अभी फ़िलहाल के लिए कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है, तो जैसे ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा और जो भी चीज़ें होंगी मैं आपके साथ में शेयर करूँगा। अब एक चीज़ तो और पक्की है कि देखिए आपके Exam Center जो हैं वो चेंज नहीं होंगे, ठीक है। Exam Center सेम वही रहेंगे। बहुत से बच्चे को मन में थोड़ा डाउट होगा कि सर Exam Center चेंज होंगे क्या, हमें दूसरी जगह जाना पड़ेगा क्या, क्या मतलब सर Admit Card चेंज हो जाएंगे, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं है, Exam Center जो आपके हैं वो वही रहेंगे। तो इसीलिए आप आराम से अपनी तैयारी करें, ट्वेंटी सिक्स या ट्वेंटी सेवन मान के चलें, यही डेट रहेगी। इससे आगे पीछे एक दो दिन हो सकता है, ज़्यादा ज़्यादा आगे नहीं होगा, क्योंकि सरकार ने कह दिया ना तो एक महीने के भीतर उनको कराना ही होगा एग्ज़ाम, ओके। तो कोई बात नहीं, बेस्ट ऑफ लक आप सभी को और अच्छे एग्जाम के लिए तैयारी करते रहिए। कोई प्रॉब्लम, कोई डाउट, कोई पीडीएफ वगैरह किसी चीज़ की रिक्वायरमेंट रहती है तो आप नीचे बता सकते हैं कमेंट करके। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं उसको आपको प्रोवाइड करूँ, ठीक है। तो ध्यान रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।